हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट्स जो Aligarh Muslim University में entrance टेस्ट देना चाहते हैं इस बार, इस वीडियो में हम उसके application form, entrance exam, entrance test के Syllabus, वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और तैयारी किस तरीके से करना है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसको आप फॉलो कर सकते हैं और स्ट्रेटेजी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी जाएगा। देखिए, सबसे पहले यह है कि कोर्स के बारे में जानिए कि क्या सीट्स है, कितने वो वो इन्फॉर्मेशन जो आपको जानना चाहिए। देखिए, सबसे पहले अगर हम इसमें बात करें तो जो इलेवन पहले मैं कॉमर्स बता रहा हूँ, फिर आर्ट्स एंड या ह्यूमैनिटीज़ के लिए उसके बारे में बताएंगे। तो कॉमर्स में जो सीन है वहाँ पे AMU में वन हंड्रेड टेन सीट जो है वो बॉयज़ के लिए है और ये किसमें, सीनियर सेकेंडरी स्कूल में। इसके अलावा एस टी एस में जो है वो फिफ्टी सीट्स है और अगेन जो फिफ्टी सीट्स है वो AMU सिटी स्कूल में है। गर्ल्स का सिर्फ सिटी सिक्सटी सीट्स है जो कि सीनियर सेकेंडरी में गर्ल्स में है। बाकी क्या ये जो सीट्स दिखा रहे हैं मैं आपको, ये सभी कॉमर्स में और सिर्फ बॉयज़ के लिए है। तो बॉयज़ का देखा जाए तो टू हंड्रेड टेन सीट्स है और गर्ल्स का सिक्सटी सीट्स सिर्फ है यहाँ पे। बाकी ये कि हम दोनों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा आपको ये क्लियर कर दे। इसमें जो eligibility क्राइटेरिया है, मतलब जहाँ से भी आपने टेंथ करा है एटलीस्ट आपका फोर्टी फाइव परसेंट ओवरऑल होना चाहिए। मतलब ये जरूरी नहीं हो सकता आप किसी का पेपर में फोर्टी वन मार्क्स हो तो वो मैटर नहीं करेगा, मैटर ये करेगा कि ओवरऑल आपका एटलीस्ट फोर्टी फाइव परसेंट बनना चाहिए। बाकी ये है यहाँ पे कि ये एज लिमिट का मामला, तो नाइनटीन ईयर से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। सिलेक्शन का प्रोसीजर ये है कि आपको entrance देना पड़ेगा, entrance क्वालिफाई करने के बाद डायरेक्ट आपका एडमिशन होगा, कोई इंटरव्यू वगैरह का सीन नहीं है। कट ऑफ आज के टाइम में मैं बता दूं कि कट ऑफ जो है अराउंड इसमें कॉमर्स या आर्ट्स, आर्ट्स के लिए दोनों ऑलमोस्ट कॉमन ही रहता है, मतलब सेम रहता है। तो कट ऑफ जो है अराउंड हंड्रेड आउट ऑफ सिक्सटी के आसपास कर लीजिए, सिक्सटी के आसपास इसके कट ऑफ जा रहे हैं। फिफ्टी प्लस आपके मार्क्स आना चाहिए, फिफ्टी प्लस आप स्कोर करेंगे तो चांस रहेगा आपका सिलेक्शन मिल जाए। बात बाकी है कि आप जितना ज़्यादा स्कोर करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होने वाला होगा। अब आते हैं आगे कि एग्जाम्स का पैटर्न क्या रहने वाला होगा। ऑब्वियसली इनके पेपर एक ही होते हैं, मतलब आर्ट्स एंड कॉमर्स का एक ही पेपर होता है। मार्क्स जब आप रिजल्ट आते हैं उसके बाद जो है फिर आपके जब काउंसलिंग होते हैं उसके बाद उसी के हिसाब से आपको चॉइस मिलते हैं। तो अगर हम इसमें सब्जेक्ट ब्रेकअप की बात करें या ब्रेक की बात करें या पेपर की बात करें पैटर्न की, तो सिक्सटी मार्क्स जो है वो आपके civics, economic, history and geography से आएंगे और बाकी ये ट्वेंटी मार्क्स जो है मैथ्स से पूछे जाएंगे और general knowledge and Indo Islamic culture है वो ten, ten, ten marks and twenty marks total हो गया। ये फोर्टी एंड में जो बताया वो सिक्सटी, टोटल हंड्रेड हो गया। यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि सर इसको पढ़ेंगे कहाँ से, उसके बारे में भी बताएंगे। इनका नॉर्मली जो entrance टेस्ट सेंटर जो होता है वो होता है आपके अलीगढ़ मेन सेंटर जो हो गया, मतलब AMU कैंपस हो गया, वहाँ लखनऊ में, मेरठ में हो गया, बरेली, श्रीनगर यानी जे एन के और कोलकाता, पटना में और किशनगंज में, ये इनके नॉर्मली सेंटर होते हैं। मतलब ये कि entrance अगर आपको देना हो तो इसी में से कोई एक आपको चूज़ करना पड़ेगा। बाकी ये कि आपसे जो आप सिलेक्शन मिलेगा तो क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा वहाँ पे, जैसे कि इंग्लिश स्कोर हो गया, अकाउंटेंसी हो गया, बिजनेस स्टडीज हो गया, इकोनॉमिक हो गया, फिर ये कुछ बेसिक है मतलब जो आपको वहाँ पे पढ़ना पड़ेगा 11th में। अब आते हैं आपके इसमें यानी कि ह्यूमैनिटीज़ में। अब ह्यूमैनिटीज़ में देखिए क्या क्या है, अगर यहाँ पे नोटिस करेंगे तो जो सीट्स है ऑफिशियल ये सीट्स है, जैसे सीनियर सेकेंडरी में टोटल 55 है, एस टी एस में 55 ही है और 50 सीट जो है वो एम यू सिटी स्कूल में है। तो यहाँ पे देखें तो अराउंड जो है 160 सीट्स है बॉयज़ के लिए। गर्ल्स की बात करें तो यहाँ पे दो स्कूल्स हैं, सीनियर सेकेंडरी स्कूल है और एम यू गर्ल्स स्कूल है। यहाँ पे टोटल जो है वन वन सिक्सटी के आसपास सीट्स है, मतलब दोनों का सीट्स इक्वल में है। तो ये मैंने आपको सीट्स के बारे में बता दी, यहाँ पे उतना सीट्स है, इसलिए फॉर्म ज़्यादा फील होते हैं, सीट्स ज़्यादा है यहाँ पे। बात बाकी है कि eligibility दोनों सेम है, मतलब जो आर्ट्स के लिए है वही ह्यूमैनिटीज़ के लिए वही कॉमर्स के लिए भी है। एंड अब आते हैं नेक्स्ट एज लिमिट की बात करें यहाँ पे तो 19 इयर्स। और ये याद रखिए फॉर्म फिल करने के टाइम कुछ नहीं, आपका स्कूल पूछा जाता है, मतलब जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो सिर्फ आपका स्कूल का नाम पूछेगा कि भाई आप किस स्कूल में पढ़ते हैं, बाकी आपको उसका अभी मार्कशीट वगैरह इस कोई चीज़ उसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये सारी चीज़ जरूरत पड़ता है एडमिशन के टाइम में, हो सकता है बर्थ सर्टिफिकेट जरूरत पड़े, लेकिन उसका भी इन्होंने अल्टरनेट सोल्यूशन निकालते हैं। एडमिशन के टाइम में ये सारी चीज़ जरूरत पड़ता है। इसके अलावा ये सिलेक्शन का प्रोसीजर मैं फिर से कह दूँ, एंट्रेंस देना पड़ेगा। एंट्रेंस क्वालिफाई करने के बाद आपका डायरेक्ट एडमिशन, कोई इंटरव्यू वाला सीन यहाँ पे नहीं है। अगर हम पेपर की बात करें तो सेम है, जैसे जो मैंने आर्ट्स का बताया वही यहाँ पे भी है, मतलब जो मैंने आपको कॉमर्स में बताया वही आर्ट्स का भी है, या ह्यूमैनिटीज़ का लीजिए, दोनों का सेम है। मतलब सिक्सटी मार्क्स का सोशल स्टडीज, मैथ्स का twenty and ten ten marks का general G K and Indo Islamic, ये आपके Syllabus रहने वाले हैं अगर आप AMU में पेपर देना चाहते हो। बात बाकी टेस्ट सेंटर वही जो मैंने आपको उसके बारे में बताया, मतलब कॉमर्स के बारे में बताया, यहाँ पे सेम ये entrance टेस्ट सेंटर होंगे, कोई अलग नहीं होगा। तो अभी अगर हम फॉर्म की बात करें तो मान के चले कि इस मंथ के एंड तक ऑलमोस्ट चांस है फॉर्म आ जाएंगे। और एंट्रेंस की बात करें तो जून से पहले आपका होना मुश्किल होगा, जून के mid June first week of June में आसपास में आपके एग्जाम्स हो सकते हैं। अपडेटेड है ये जो भी चीज़ें बताया जा रहा है थोड़ा सा एक्सपेक्टेड है, क्योंकि हो सकता है पहले भी हो जाए या बाद में भी हो, बट चांसेस ज़्यादा है कि जून में हो, उससे पहले होना मुश्किल होगा। एंड अब आते हैं आगे नेक्स्ट, एंड ये रहा आपका AMU का Syllabus. Syllabus बताने से पहले मैं आपको रिमाइंड कर दूँ, ना ही AMU और ना ही जामिया का कोई Syllabus में चेंज नहीं आएगा। ये अलग बात है कि हो सकता है सीबीएसई का कुछ चीज़ें वो सॉर्ट कराओ, लेकिन इनके Syllabus में कोई बदलाव नहीं होता है। इसलिए आप स्मूथली बिल्कुल आंधी की तरह जो चैप्टर है वो आप पढ़ें, जो एनसीईआरटी में जो चैप्टर है वो मेंशन करें, जो पढ़ें उसको पढ़ें। मतलब ये कि ये जो सीबीएसई का जो Syllabus है, मतलब एनसीईआरटी Syllabus कह लीजिए, एनसीईआरटी को पूरा पढ़ना है, कोई छोड़ना नहीं है ये, क्योंकि अगर आप छोड़ेंगे तो आपका नुकसान हो जाएगा। और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप लास्ट ईयर का पेपर उठाइए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। इसके साथ ही मैं ये भी रिमाइंड कर दूँ, हमने ऑलरेडी जो है इसी यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। मैंने लास्ट ईयर का यानी कि 2021, अ, मतलब लास्ट चार पाँच सालों का पेपर जो मैंने अपलोड कर दिया, अगर नहीं हुआ है तो बहुत जल्द अपलोड भी हो जाएगा। मगर एक प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए, वहाँ पे कुछ कुछ पेपर अपलोड हो गया, वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हैं। वहाँ से आपको करना क्या है, मतलब अगर आप हमसे पूछेगा सर कि इसकी तैयारी कैसे करें, तो उसमें सिंपल सबसे पहले ये कि भाई Syllabus डाउनलोड कर लीजिए, प्रिंट के फॉर्म में निकलवा लीजिए। दूसरा जो Question पेपर है उसको देखिए, Question पेपर को लेवल को समझिए, स्टैंडर्ड को समझिए, पूछ क्या रहा है, किस हिसाब से पूछ रहा है, आपको उस हिसाब से पढ़ना है। क्योंकि वैसे भी आपको नाइन टेन तो वैसे भी पढ़ना है, मगर इसका ये मतलब नहीं कि बस कैसे मतलब कुछ भी पढ़ जाना है। उसका मतलब ये कि आपको पेपर के हिसाब से पढ़ना है, पेपर पूछ क्या रहा है, डिमांड क्या है, उस हिसाब से आपको अपनी तैयारी करना है। आते हैं देखिए, उससे पहले कुछ बच्चे का कन्फ्यूजन होता है कि सर पेपर किस कितने लैंग्वेज में होते हैं। तो पेपर जो है AMU में खासकर 11th में बात करें तो तीन लैंग्वेज, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, तीन लैंग्वेज में आपका पेपर होता है। किसी एक पेपर किसी में भी दे सकते हैं, हालांकि पेपर आप जिसमें भी दे ये कोई ऑप्शनल होता है, क्योंकि वो पेपर वो तीन लैंग्वेज में बना ही होता है।
ये पेपर की बात रहा। सेम जैसे पहले मैंने आपको Syllabus में डिस्कस भी करा करा था exam pattern पे कि देखिए आपका सोशल स्टडीज रहेंगे, इकोनॉमिक, हिस्ट्री, पॉलिटिकल या ज्योग्राफी कह लीजिए वो, एंड मैथ्स हो गया, जनरल नॉलेज हो गया, इंडो इस्लामिक हो गया। अब आते हैं डिटेल में, बट मैं फिर से कह दूँ Syllabus इनका चेंज नहीं होगा। देखिए जैसे सबसे पहले सिविक्स में पावर शेयरिंग हो गया, competition and contest in democracy, outcomes of democracy, challenges, what is democracy, ये सारा जो है वो टेंथ का चैप्टर ऑलमोस्ट है। Election politics democracy, institution of democracy, citizens rights, तो ये सारा जो आपसे टेंथ में पूछा जाएगा। मतलब इसमें अगर देखा जाए तो तीन इधर हो गए और बाकी चार इधर हो गए, चार बल्कि पाँच के लिए, तो टोटल एट चैप्टर के आसपास में पूछे जा रहे हैं। तो आपको इस हिसाब से पढ़ना पड़ेगा। पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में भी देख लीजिएगा क्योंकि उससे पूछता है। इकोनॉमिक में देखें तो story of development, role of service sector, money, financial and globalisation, consumer awareness, ये सारे जो चीज़ें आपसे वो पूछे जाएंगे। तो इसमें नाइन टेन ऑलमोस्ट जुड़ा हुआ है। हिस्ट्री में बात करें तो नाइन्थ का ये जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन हो गया, राइज ऑफ नाजिज्म हो गया, फॉरेस्ट सोसाइटी हो गया, ये स्पोर्ट्स एंड पॉलिटिक्स हो गया, मुस्लिम यूरोप हो गया। तो ये हिस्ट्री में जो नाइन टेन टोटल, बट आपको इसमें डिटेल में पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, ढंग से पढ़ना है। बाकी ये रिमाइंड कर दे Students Info के द्वारा एलेवेंथ आर्ट्स एंड Commerce के लिए ऑनलाइन कोचिंग चलाया जा रहा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट डिटेल मेंशन, आप ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट ये यहाँ पे अभी मैं हिस्ट्री का, अब यहाँ से ज्योग्राफी का नाइन टेन पूरा है, इंडिया साइज एंड लोकेशन। मतलब ये है कि अगर आप एनसीईआरटी अच्छे से पढ़कर जाएंगे और कोई अच्छे स्टैंडर्ड को बुक को अगर फॉलो करते हैं तो यह है गाइड वाइड उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, मैं फिर से रिमाइंड कर दूँ, गाइड उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, उससे बेहतर है कि कोई अच्छे ढंग का बुक खरीद ले गाइड की जगह पे, वो आपको ज़रूर हेल्प कर जाएगा। तो ये मैंने आपको ज्योग्राफी का Syllabus दिखाया। इसके बाद जो है अगर नेक्स्ट बात करें यहाँ पे जैसे कि ये इंडो इस्लामिक में, तो ये इंडो इस्लामिक है। आप इंडो इस्लामिक में दो में से कोई एक फॉलो कर सकते हैं, एक तो वो I think ये नाज गाइड आता है वो, और दूसरा ट्रू गाइड, ये दो में से किसी एक को फॉलो कर सकते हैं। आ, बाकी ये कि आ, मतलब अगर जो भी जैसे पीडीएफ को लेकर या हो सकता है मैं आपको नाज का जो गाइड है वो भी आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का link है, वहाँ से आप एसेस कर सकते हैं इस चीज़ को। ये हो गया। इसके अलावा यहाँ पे अभी इंडो इस्लामिक का ही पार्ट चल रहा है, तो आपको टॉपिक वाइज के हिसाब से पढ़ लेना है, ज़्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं, बट आपको entrance के हिसाब से पढ़ना है। आ, इसके अलावा यहाँ पे फेमस रूलर हो गए, इनके बारे में, Muslim culture in India and famous Sufi sant and उलमा, सूफीज़ के बारे में और उलमा के बारे में आपको पढ़ना है, फेमस मॉन्यूमेंट्स के बारे में, और ये रिकमेंडेशन बुक। बात बाकी जो मैथ का जो Syllabus है उसमें देख सकते हैं, ये रियल नंबर है वो आपको पढ़कर जाना होगा। एंड इसके अलावा ये अलजेब्रा हो गया, ये टेंथ का मतलब ये कि टेंथ का आप टेंथ का मैथ बेसिक भी अच्छे से थोड़ा बहुत पढ़ के चले जाएंगे, क्योंकि थोड़ा बहुत नहीं बल्कि ये है कि क्योंकि ये ट्वेंटी मार्क्स का है तो आपको इसमें एटलीस्ट जो है टेन के आसपास लाने का मिनिमम रखिए, ताकि टेन आ जाए तो आपको इंडो इस्लामिक में भी टेन लेकर आ जाएगा, और सिक्सटी में एटलीस्ट फोर्टी लेकर आ जाइए, सिक्सटी में एटलीस्ट फोर्टी लेकर आ जाएंगे तो आराम से सिलेक्शन हो जाएगा उसी हिसाब से। तो आपको ये कि ओवरऑल वेटेज सब पे इक्वल देना है और उसी हिसाब से आपको तैयारी भी करना है। ये आपके टेंथ का Syllabus आप पढ़ लीजिएगा, बहुत होगा, मतलब मैथ में आप सिर्फ टेंथ पढ़ लीजिए, that's enough होगा। बाकी ये आने वाले जो भी अपडेट आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहना चाहते हैं, या फिर भी अगर स्टिल कोई क्वेरीज है तो आप पूछ सकते हैं। ये Syllabus रहा, Syllabus एसेस करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram का link है, वहाँ से एसेस कर सकते हैं। एंड thank you, जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड रहिए।